बड़े बड़े जो युद्ध की रणनीति तय करने वाले लोग हैं वो हमेशा कहते हैं कि लड़ाई को दुश्मन की जमीन पर ले जाओ। ये सोचना नहीं होता है कि क्षति पहुंच रही है तो किसे पहुंच रही है, नुकसान किसका हो रहा है। लेकिन ये देखिए, हो सकता है बातचीत जल्दी से जल्दी हो जाए, आज रात कल सुबह तक ये बातचीत हो जाए। बेलारूस बॉर्डर पर दोनों देशों के प्रतिनिधिमंडल पहुंचने शुरू हो गए हैं। पहले यूक्रेन ने कह दिया था कि हम बात नहीं करेंगे बेलारूस में, उस जगह से जहां से हमारे ऊपर मिसाइलें दागी जा रही हैं वहां बिल्कुल बात नहीं करेंगे, लेकिन यूक्रेन बॉर्डर पर बात करने के लिए तैयार हो गया है। आज रात या कल सुबह यूक्रेन और रूस में बातचीत संभव है। यहां हम आपको कीव शहर की तस्वीर अपने मेज पर लेकर आते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि बातचीत शुरू हो जाती है तो आक्रमण बंद हो जाते हैं, लड़ाई तो चलती रहती है। दोनों जो पक्ष है वो चाहते हैं हमारे हाथ में बार्गेनिंग पावर ज्यादा रहे। अब कीव निशाने पर है, ये तो स्पष्ट है पहले दिन से रूस के जनरल साहब। कीव के इस स्ट्रक्चर को देखते हुए आपको लगता है रूस घुसेगा भीतर? रूस की स्ट्रैटेजी क्या है? क्या वो कीव के अंदर लड़ाई लड़ना चाहता है और यूक्रेन जो चाहता है वो पूरा करना चाहता है?
ऐसा है कि पहले दिन से ही रूस ने ये नहीं चाहा कि, कि बिल्टअप इलाके में जाए। इसके कई कारण हैं।
रूस नहीं आना चाहता है।
रूस अंदर नहीं आना चाहता है क्योंकि एक अगर अंदर जाते हैं तो काफी सिविलियन कैजुअलिटी होंगी और उनकी कैजुअलिटी बहुत होंगी।
हाँ, हम्म,
एक बिल्टअप एरिया की लड़ाई जो है एक कन्वेंशनल ऑपरेशन के लिए काफी खतरनाक साबित होती है, काफी टाइम कंज्यूमिंग होती है और कोलेटरल डैमेज भी बहुत ज्यादा होते हैं जो Russia नहीं चाहता है। Russia का उद्देश्य है कि इस ऑपरेशन को जल्दी से जल्दी खत्म किया जाए। यही जैसा राजेश ने बताया था, इसी कारण से उन्होंने पहले उनके मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर को खत्म किया, air bases, air defence, defence establishment, डेढ़ सौ से ज्यादा, पंद्रह से ज्यादा एयर बेसेस, ये सब खत्म किए। और अब जो है वो चारों तरफ है, डिप्लॉयड है। अब अगर प्रेशर डालने के लिए आप देख रहे हैं, ऑयल डंप पे अटैक किया, बिजली काटी, बिल्कुल बिजली, बिजली, ताकि एक साइकोलॉजिकल प्रेशर बने और एक तंग होकर जो, जो उसको सरेंडर करे, माने कि हमारी जनता बहुत तंग है, दुखी है।
मतलब बिजली काट दो, पानी काट दो, ऊर्जा खत्म। हाँ, हम्म,
क्योंकि अगर वो ज्यादा हिंसा होती है सिविल की, और कल को जब पुतिन अपनी सरकार बनाता है तो क्या उस सरकार को सपोर्ट मिलेगी वहां?
हम्म, हम्म, ना
वो तो बिल्कुल आज ही वो अगेंस्ट है, तो तब अगर इतनी कैजुअलिटी हो जाएंगी तो बिल्कुल उसको उखाड़ के फेंक देंगे।
एंटी हो जाए बिल्कुल जी।
कितने दिन तक Russia बना रहेगा?
जनरल सिन्हा, इन सड़कों पर उतरेंगे वो, इन सड़कों पर आएंगे सब, इन सड़कों का रुख करेंगे कि हम ऐसे शहरी इलाके में आ जाएं जहां पर ये घर हो, इसे एक, एक कंक्रीट बंकर के तौर पर आप कुछ फायर भी कर रहे हैं तो कोई असर नहीं पड़ रहा है, क्या होगा ऐसा?
एब्सोल्युटली जीरो पॉसिबिलिटी है। कोई भी मिलिट्री कमांडर, चाहे छोटा सा छोटा, जो अर्बन वॉरफेयर को जानता है, उसके नजदीक भी नहीं आता वो।
हाँ, तो अगर यूक्रेन ये सोच रहा है कि वो आए और हम गुरिल्ला वॉरफेयर को अंजाम देंगे इन सड़कों पर, ये देखिए अगर हम रिहायशी इलाकों के सारे इलाके देख लिए तो वो नहीं आने वाला है।
देखिए,
यूक्रेन गलत सोच रहा है रूस को।
यूक्रेन को यूक्रेन को भी पता नहीं आने वाला है। तभी हम मोलोटोव कॉकटेल से आप लड़ाई लड़ेंगे, देखिए, अर्बन वॉरफेयर में मोलोटोव कॉकटेल का बहुत बड़ा
मोलोटोव कॉकटेल क्या होता है? किसी आ, मतलब एक ऐसा हथियार होता है कि आप फेंके उसमें आग लग जाती है, बहुत इस्तेमाल
नहीं नहीं, आप
घर में बनाते
हमारे यहां भी जी
बॉटल लीजिए, आप अपनी कोका कोला की बॉटल लीजिए, उसमें डीजल डालिए, सुतली डालिए और एक डिटोनेटर डालिए, आप उड़ाइए, उड़ जाएगा ये, इसमें आग लग जाएगी।
हाँ। हाँ। हाँ।
देखिए मोलोटोव कॉकटेल
पेट्रोल डालिए, इंजन ऑयल डालिए, कपड़े में आग लगा के फेंक दिए गाड़ी के ऊपर आग,
तो ये ये ये
ये सारी चीजें मोलोटोव कॉकटेल के श्रेणी में आ जाती हैं।
वो पूरी पूरी वही है मोलोटोव कॉकटेल, और
जी
घर में बना सकते हैं।
कुछ नहीं।
हाँ।
घर पे बनाते हैं जिसको पेट्रोल बम कहते हैं, इंडिया में पेट्रोल बम फेंका जाता है जब भी हो।
हम्म हम्म बस फैंसी नाम हो गया है यहां पर।
हाँ, वो मोलोटोव कॉकटेल पुराना आर्मी का, you know army parlance में कहते हैं, हमारे ग्रॉसरी और मिलिट्री टर्म का हिस्सा है।
ji
मगर बात यह है कि कोई भी कमांडर नहीं आएगा। मैं मैं भी इसका विश्लेषण पहले भी करता रहा। देखिए, जो खार्किव है, खार्किव में 80% रशियंस हैं और आपके बड़े अच्छे वो रिपोर्टर साहब हैं जो अभी बता रहे थे, वो नहीं आएगा। 80% सब वेट कर रहे हैं उसका, नहीं घुसेगा।
हम्म अब गौरव सावंत भी जुड़ गए हमारे साथ।
और
गौरव, कीव के भीतर लड़ाई आएगी कि नहीं आएगी, या फिर हम वो धमाके, वो मिसाइलें सब सुन रहे हैं, ऑयल डिपो को निशाना बनते हुए देख रहे हैं, पानी के सप्लाई को निशाना बनाया जाए, लेकिन क्या कीव के भीतर लड़ने की का खतरा मोलेगी रूसी सेना?
खार्किव में भी नहीं, वो होगा।
रूस की सेना का एक मकसद है, राष्ट्रपति पुतिन का एक मकसद है यहां पर सत्ता परिवर्तन, और अगर वो यहां घुसेंगे तो केवल राष्ट्रपति zelensky का तख्ता पलटने के लिए घुसेंगे, उनके पास और कोई वजह नहीं है। यहां पर वो उनका प्रयास ये होगा कि एक रूस के समर्थन वाले किसी राष्ट्रपति को स्थापित किया जाए और यहां की सेना को जो नेटो देशों के साथ एक्सरसाइज करती है और उनकी आइडियोलॉजी पर काम करती है, उनके ट्रेनिंग और टैक्टिक्स को फॉलो करती है, उसको पूरी तरह से परिवर्तित किया कर दिया जाए ताकि एक मॉस्को समर्थित सेना यहां पर हो। यह कि उनका एकमात्र लक्ष्य है इस देश में, और इसीलिए डे वन से एक उनका जो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव है उसको पाने के लिए उन्होंने सारे एयरफील्ड्स ध्वस्त किए, उन्होंने सारे इनके एम्यूनिशन डिपोज को टारगेट किया है, उनके स्ट्रेटेजिक रोड्स को काटा है, और ये देखा है ये शहर में शहर शहर रोकते रहे और इनकी मिस यूक्रेन और मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट अपने हथियार लेके आए। वो साइकोलॉजिकल वॉरफेयर की दृष्टि से बहुत अच्छा है, लेकिन ऑन ग्राउंड जैसा जनरल साहब कह रहे थे कि मोलोटोव कॉकटेल, पेट्रोल बम से आप रूस के टैंकों को नहीं रोक सकते, ए के सैंतालीस से आप उनके सैनिकों को नहीं निशाना बना सकते। इंफॉर्मेशन वॉरफेयर भले ही आप बहुत अच्छा करें, लेकिन रूस अगर सत्ता परिवर्तन के लक्ष्य से आगे बढ़ा है तो उसी दृष्टि से वो आगे बढ़ेगा। आज जब रूस ये कह रहा है कि रूस ने अपने स्ट्रेटेजिक फोर्सेस को, nuclear डेटरेंट फोर्स को वो तैयार कर रहे हैं, तो वो संदेश यूक्रेन को नहीं है, वो संदेश नेटो देशों को है कि यूक्रेन की मदद के लिए आप मत आइए, वरना वो बहुत मेजर एस्केलेशन माना जाएगा। जब बेलारूस में बातों बातचीत करने का वो हो रहा है, वो एक नॉच यूक्रेन की सत्ता नीचे आई है, क्योंकि यूक्रेन की सत्ता बोलती थी हम बेलारूस में बातचीत नहीं करेंगे, लेकिन अब जब कीव पर संकट गहरा गया है, यह कहा जा रहा है कि अगले 24 से 48 घंटे में कीव की सत्ता परिवर्तित हो सकती है, तब वो बातचीत के लिए तैयार है ताकि कीव ना गिरे, उसको वो स्टॉल करना चाहते हैं। हर तरफ से रूस की सेना आगे बढ़ रही है, केवल उन जगहों पर जहां पर वो कंसोलिडेट करना चाहती है। वो ऐसे ही आगे बढ़ के कि टीथ्स उनकी जो फाइटिंग फोर्सेस है वो आगे बढ़ जाए और टेल फेचअप ना कर पाए, यानी लॉजिस्टिक सपोर्ट उनको ना मिल पाए। इससे नुकसान वो दो जगह देख चुके हैं, एक कीव के एयरपोर्ट पर, ऑस्ट्रोमल एयरपोर्ट पर, और दूसरा खार्किव में, कि अटैक कर लिया, कंट्रोल कर लिया, लेकिन रीइंफोर्समेंट नहीं आ पाया, इसीलिए काउंटर ऑफेंसिव हुआ और उनको पीछे हटना पड़ा।